Hello friends, welcome to my channel. और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जो PF डिपार्टमेंट की तरफ से एक नई अपडेट आई है उसके बारे में। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंचती रहें और जो भी PF और ईएसआई से रिलेटेड न्यू अपडेट आए वो आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं आज की जो नई अपडेट PF डिपार्टमेंट की तरफ से आई है उसके लिए। सबसे पहले आपको जो PF की मेन वेबसाइट है उस पर आपको लॉगिन करना है। तो जो PF की मेन वेबसाइट है वो W W dot E P F India dot G O V dot in है। तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, आप PF की जो मेन वेबसाइट है उस पर आप पहुंच जाते हैं। यहाँ पे आप देखिए आपको एक, एक पॉपअप दिखाई देगा, आपको इसको क्लोज करना है। जैसे ही आप इसको क्लोज करते हैं जो PF की मेन वेबसाइट है वो ओपन हो जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपके राइट हैंड साइड में कुछ टैब्स आपको दिखाई देंगे। इनमें से मोस्टली टैब्स आपको पहले यहाँ ऊपर की साइड में दिखाई दे रहे थे, जो व्हाट्सअप का है, आपका एफएक्यू का है और ग्रीवियंस का था, वो सब यहाँ पे थे। और कुछ एडिशनल भी इसमें ऐड किए हैं और सब ये आपके जो टैब्स हैं वो आपको यहाँ पे आइकन्स के साथ दिखाई देंगे। तो इन टैब्स के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं जो हेल्प का टैब है ये। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देखिए जो दो आपको ईमेल आईडी दिखाई देंगी। एक है एम्प्लॉय के लिए, लाइक जो PF मेंबर हैं अगर उनको कुछ मेल करना है PF डिपार्टमेंट को कुछ उनकी शिकायत है तो वो इस मेल आईडी पे मेल कर सकते हैं। लेकिन अगर कंपनी को अगर कुछ प्रॉब्लम है और कंपनी को मेल मेल डालना है PF डिपार्टमेंट को, तो कंपनी इस नीचे वाले ईमेल आईडी पे मेल कर सकती है। और यहाँ पे एक टोल फ्री नंबर भी दिया हुआ है जिस पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको डायरेक्ट बटन्स दिए हैं जहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो उससे रिलेटेड जो भी आपका लिंक है उस पर आप पहुंच जाएंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे कुछ लिंक्स दिए हैं जैसे लिंक फॉर एम्प्लॉयज। तो जैसे आप एम्प्लॉयज पे क्लिक करते हैं आपका एम्प्लॉयज के लिंक्स आपको दिखाई देंगे। इसी तरह से यहाँ पे क्लेम फॉर्म्स है, यहाँ पे आपको क्लेम फॉर्म्स का फॉर्मेट मिलेगा। यहाँ पे आपको एम्प्लॉयर के लिए ये जो लिंक्स हैं इंपॉर्टेंट लिंक, यहाँ पे एफएक्यूज हैं। तो और यहाँ पे देखिए आपका कुछ फैसिलिटीज हैं जिनको आप एसएमएस के थ्रू अपना बैलेंस या फिर जो भी सर्विसेज हैं उनके बारे में बताया गया है। तो जो आपका ये वाला ऑप्शन है जिस पे आप क्लिक करते हैं हेल्प वाला, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको ईमेल आईडी मिल जाएगी, टोल फ्री नंबर मिल जाएगा, कुछ इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे और फॉर्म्स मिल जाएंगे जो आपके PF से रिलेटेड है। उसके बाद नेक्स्ट आपका एफएक्यू, यहाँ पे आपको जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन रहते हैं जिसमें मोस्टली जो कॉमन प्रॉब्लम्स रहती हैं एम्प्लॉयज़ की उनके बारे में बताया गया है, उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर रहते हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। जैसे कि whether an employer can deduct employer share of contribution from the wages of employees, इस तरह से काफ़ी क्वेश्चन हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन हैं और इनका आंसर भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो अगर इनमें से आपका कोई मतलब प्रॉब्लम है, कुछ आपकी ग्रीवियंस है इससे रिलेटेड, तो इन 164 क्वेश्चंस में से आप यहाँ पे उनका सोल्यूशन देख सकते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, यहाँ पे एक व्हाट्सअप आइकन दिया हुआ है। ये तो आपको पता होगा अभी रिसेंटली एक दो महीने पहले ही स्टार्ट किया था ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन कि आप व्हाट्सअप से किसी भी रिस्पेक्टिव जो PF ऑफिस है उसमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। देखिए जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं व्हाट्सअप आइकन पे तो यहाँ पे जो व्हाट्सअप नंबर की लिस्ट है वो यहाँ पे आपको दिखाई देगी हर स्टेट की, और उस स्टेट में जितने भी PF ऑफिस हैं उनके व्हाट्सअप नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे जो PF ऑफिसेज हैं, जो PF डिपार्टमेंट है उसके यहाँ पे आपको फेसबुक आईडी, उसका Twitter Handle, आपका यूट्यूब पेज आपको यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे आप फेसबुक पे क्लिक करेंगे, जो PF का फेसबुक पेज है आप वहाँ पे पहुंच जाएंगे। जैसे आप ट्विटर पे क्लिक करेंगे तो जो ट्विटर का पेज है PF डिपार्टमेंट का उस पर आप पहुंच जाएंगे। ऐसे ही आप यूट्यूब पे जैसे क्लिक करेंगे तो PF का एक खुद का यूट्यूब चैनल है जिसमें वो अपने जो रिसेंटली अपडेट्स आते हैं उनके बारे में बताते हैं। तो आप यहाँ पे क्लिक करके उनके चैनल पे, फॉर एग्जांपल जैसे आपने यूट्यूब पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे जो PF का यूट्यूब पेज है वो ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे कुछ वीडियोस हैं जो रिसेंटली अपडेट्स के बारे में हैं, जो भी नई कुछ भी इंफॉर्मेशन आती है वो यहाँ पे सब आपको मिलेगा। ये देखिए ये PF का यूट्यूब पेज है। तो अगर आपको कुछ रिलेटेड वीडियोस देखनी है यहाँ पे जैसे रिसेंटली अपलोडेड वीडियोस हैं तो इस तरह से आप इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं यूट्यूब चैनल को। कॉन्टैक्ट एस, इससे आप जो है PF डिपार्टमेंट को कॉन्टैक्ट कर, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जो मोबाइल नंबर, ईमेल आईडीज जो आपको चाहिए वो इसमें आपको मिलेंगी पूरी। और फ्रेंड्स नेक्स्ट है आपका ग्रीवेंस का। ग्रीवेंस का आपको पता ही होगा, ये देखिए यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट एस में आप क्लिक करेंगे तो ये दोनों ईमेल आईडी और ये टोल फ्री नंबर आपको यहाँ से मिल जाएगा। नेक्स्ट है आपका ग्रीवेंस का। तो ग्रीवेंस का फ्रेंड्स आपको पता ही है कैसे आप ग्रीवेंस रेज करते हैं E P F I G M S portal पे। अब यहाँ पे उसका शॉर्टकट आपको मिल जाएगा। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो जो ग्रीवेंस रेज करते हैं जहाँ पे हम, वो वाला पेज आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं। ये देखिए E P F I G M S dot G O V dot in ये जो पोर्टल है ये यहाँ पे ओपन हो गया। तो फ्रेंड्स कुल मिला के ये जो जितने भी टैब्स यहाँ पे दिखाई आपको दे रहे हैं ये पहले भी अवेलेबल थे अलग अलग आप देख सकते हैं पेज पे। यहाँ जैसे आपका ग्रीवेंस का था, व्हाट्सअप का था, एफ ए क्यू का था, इसी तरह से कॉन्टैक्ट अस में जाके कुछ डिटेल्स आपको मिल रही थी, तो अलग अलग थे। अभी ये सारा कंबाइन करके यहाँ पे इन्होंने साइड में पूरा सब टैब्स डाल दिए हैं। तो अब यहाँ से डायरेक्टली आप हेल्प से रिलेटेड अगर आपको कुछ करना है, कुछ क्वेश्चन आंसर आपको देखने हैं, व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट करना है, फेसबुक पेज चेक करना है PF का, Twitter Handle पे जाना है, यूट्यूब चैनल पे जाना है, कॉन्टैक्ट एस में जाके डिटेल निकालनी है या फिर आपको ग्रीवेंस डालना है, सब कुछ आपका एक ही इस वेबसाइट पे हो जाएगा, जहाँ पे आपको W W dot E P F India dot G O V dot in आप लॉगिन करेंगे, सारा आपका काम यहीं से हो जाएगा। तो ये Time Saving है और आप यहाँ से जहाँ भी आपको मतलब क्लिक करना है, जिस भी उस पर आइकन पे आप यहाँ से क्लिक करके उस मेन वेबसाइट पे आप जा सकते हैं। जैसे आपको व्हाट्सअप नंबर चाहिए, फेसबुक पेज चाहिए, Twitter Handle पे जाना है, ग्रीवेंस रेज करना है, तो वो सब आपको यहाँ पे मिलेगा। तो I hope friends ये वीडियो काफ़ी अच्छी मतलब इन्फॉर्मेशन के लिए है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ अपडेट्स के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। Thank you so much.